चित्रकूट भारत के उत्तरप्रदेश राजि में स्थित एक धार्मिक शहर है यह शहर मंदाकनी नदी के किनारे पर बसा भारत के सबसे प्राचीन तीर्थस्थलों में से एक है चित्रकूट सभी तीर्थों का तीर्थ है हिंदू आस्था के अनुसार प्रयागराज को सभी तीर्थों का राजा माना गया है किंतु चित्रकूट को से भी उचा स्थान दिया गया है शांत और सुन्दर चित्रकूट प्रकृती और ईश्वर की अनिपमदीन है जो चारों और से विंदि परवत श्रंख्राओं और वनों से घिरा हुआ है चित्रकूट को अनेक आश्चरयों की पहाड़ी कहा जाता है मंदाकिनी नदी के किनार बने अनेक घात और मंदिरों में पूरे साल शद्धालूं का आना जाना लगा रहता है ये शहर बहुत ही सांस्कृतिक, एतिहासिक, धार्मिक और पुरा तात्विक महत रखता है चित्रकूट भगवान राम की कर्म भूमी है भगवान राम ने वनवास के 11 वर्ष चित्रकूट में बिताय थे दोस्तों चित्रकूर जिला उत्तरप्रदेश के चित्रकूर डिवीजन में आता है ये शहर महुबा नगर के बाद उत्तरप्रदेश का दूसरा सबसे कमाबादी वाला जिला है जो की मध्यप्रदेश उत्तरप्रदेश की सीमा पर बसा हुआ है और चित्रकूट जिले का कुल शित्र फर्ल 3216 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। तथा साल 2011 की जन्गर्णा के अनुसार चित्रकूट जिले की कुल जनसंख्या 9 लाग के लगभग है और साक्षरतादर 66.5-3% है। दोस्तो चित्रकूट एक ऐसी तपस्थली है जहां की मिट्री पहाडो वन और जर्नों की खुश्बूद देश-विदेश के योगियों विश्यों और श्रद्वालों को अपनी और आकर्शित करती रही है। विचित्रताओं और विभिन्दताओं वाले शेत्र पर कही कल कल करती मंदाकिनी का सुन्दर जल है। तो कहीं विध्यपरवत शंखलाओं का अन्मुक्त यौवन विखेरती पहाडिया हैं तो कहीं सुन्दर गुफाओं में मौजूद नायाव नमूने हैं। तो कही किलोमीटरों में फैले विशालकाय जंगल है परेटक इन सुन्दर नाजारों को देखकर अपनी सद्ध बुद्ध विसा देता है देश में मौजूद अन्य परेटन किंद्रों की तरफ जाने वाले लोगों में जहां सिर्फ तफ्रीव और सुन्दर द्रिश्यों को द धर्म की इस नगरी में आकर अपने आपको पुष्य का सबसे बड़ा भागी मानता है दोस्तों इस जिले का गठन 6 मई 1997 को ही किया गया था प्रशासनिक सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए बांदा जनपत को विभाजित कर चत्रपती शाहुजी महराज नगर जिले का गठन किया गया था कुछ समय बाद 4 सितंबर 1997 को इस जिले का नाम बदल कर चित्रकूट कर दिया गया था दोस्तों इस जिले के उतर में फत्यकूर जिला पश्चिन में बांदा जिला दक्षन रदक्षन पूर्व में मध्यप्रदेर उत्तर पूर्व में कौशामभी जिला तथा पूर्व में लाहबाद जिला स्थित है दोस्तों इसके अलावा चित्रकूट जिले में कई सारे खूबसूरत तर्शनीय स्थल मौजूद है जैसे श्रद्धानू कामदगिरी परवत की 5 किलो मिटर की परिक्रमा कर अपनी मनुकामनाय पूर्न होने की कामना करते हैं जंग्रों से घिरे इस परवत के तल पर नेक मंदिर बने हुए है चित्रकूट के लोग पर एक कामतानात और भरत मिलाप मंदिर भी यहीं स्थित है राम घाट राम घाट वह घाट है जहां प्रभू राम नित्यस्नान किया करते थे इसी घाट पर राम भरत मिलाप मंदिर है और इसी घाट पर गोस्वामी तुलसिदास जी की प्रतिमा भी है मन्दाकिनी नदी के तट पर बने रामधाट में अनेग घर में क्रियाकलाब चलते रहते हैं धाट में गेरुआ वस्त्रधारण किये साधू संतों को भजन और कीर्टन करते देख बहुत अच्छा महसूस होता है शाम को होने वाली यहां की आरती मन को काफी सुकून पहुचाती है इनके अलावा आप गुप्त गोदावरी, सतियनुसुया आश्रम, हनुमान धारा, जानकी कुंड, स्वटिक शिला, शबरी फाल्स जैसे कई सारे खुबसूरत तुरिस्ट पैलेस देख सकते हैं पर आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरू करें